नमस्कार, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Navneet Talks में। बच्चों, आज हम देखेंगे कक्षा दसवीं की पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है स्पर्श भाग दो, और इस पुस्तक का सबसे पहला पाठ है जिसका शीर्षक है साखी। इस पाठ में आठ दोहे दिए गए हैं और इन दोहों को कबीर दास जी ने लिखा है। आज हम इस पाठ से संबंधित पूर्व वर्षों की बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न और उत्तर देखने वाले हैं। तो आइए इन प्रश्न और उत्तरों को पढ़ना शुरू करते हैं। यहाँ पर प्रश्न के आगे मैंने वो साल भी लिख दिया है जिस साल ये प्रश्न पूछे गए थे। सबसे पहला प्रश्न है, सुखिया सब संसार है, खाए अरु सोवे, दुखिया दास कबीर है, जागे अरु रोवे। साखी के संदर्भ में कबीर के दुखी और जागृत होने का कारण लिखिए। क्या जागना भी दुख का कारण हो सकता है? स्पष्ट कीजिए। इस प्रश्न का उत्तर है, प्रस्तुत पंक्ति के माध्यम से कबीर दो तरह के लोगों की बात कर रहे हैं। पहले वे जो स्वार्थी हैं और हमेशा सुख की कामना करते हैं, स्वादिष्ट भोजन और आराम करना ही उनके जीवन का लक्ष्य होता है। दूसरी तरह के लोग कबीर दास जी के जैसे होते हैं। वे हमेशा मानव विशेष और समाज कल्याण की चिंता में दुखी रहते हैं और जागते रहते हैं। संसार की दुर्दशा और दूसरों के सुख और भलाई के विषय में सोचकर चिंतित रहते हैं। मेरे विचार से जागना भी दुख का कारण हो सकता है, क्योंकि केवल आंखें खुली रहना ही किसी के जागे होने का प्रमाण नहीं होता। जो मनुष्य समाज में व्याप्त बुराइयों और लोगों के स्वार्थी व्यवहार को देखकर उनके प्रति संवेदनशील होते हैं और उसे बदलने की चेष्टा में लगे रहते हैं, उन्हें ही जागा हुआ कहा जा सकता है। अतः ऐसे लोगों का जागना ही उनके दुख का कारण होता है। दूसरा प्रश्न है, अब घर जालों तास का जे चले हमारे साथी। साखी के संदर्भ में घर शब्द की प्रतीकात्मकता स्पष्ट करते हुए इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। उत्तर कुछ इस तरह से है, प्रस्तुत पंक्ति के संदर्भ में घर शब्द सांसारिक मोह माया का प्रतीक है। इस पंक्ति में कबीरदास कह रहे हैं कि मैंने अपने हाथ में जलती लकड़ी की मशाल लेकर अपना घर स्वयं जला दिया, अर्थात ज्ञान रूपी मशाल से स्वयं को सांसारिक मोह माया से अलग करके ईश्वर की भक्ति के मार्ग पर चल पड़ा। जो मनुष्य इस मार्ग पर मेरे साथ चलना चाहेगा, मैं उसका घर भी जला दूंगा। अर्थात ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति में जो भी हमारे साथ चलना चाहेंगे उन्हें भी सांसारिक मोह माया और अहंकार रूपी बुराइयों से अलग करने में उनकी सहायता करूंगा। सांसारिक बंधन और अपने अंदर व्याप्त अहंकार को त्यागने पर ही हमें सच्चा ज्ञान प्राप्त हो सकता है। तीसरा प्रश्न है, कबीर ने अपने दोहे में हिरण का उदाहरण किसके संदर्भ में दिया है?
क्या आप भी कबीर के विचार से सहमत हैं? अपना उत्तर कविता के आधार पर स्पष्ट रूप से लिखिए। आइए देखते हैं इस प्रश्न का उत्तर। कबीर ने अपने दोहे में कस्तूरी हिरण का उदाहरण ऐसे मनुष्यों के संदर्भ में दिया है जो अज्ञानी हैं। कस्तूरी हिरण अपनी नाभि में स्थित कस्तूरी व उसकी सुगंध से अनजान रहता है। उस खुशबू को प्राप्त करने के लिए वह जंगल जंगल भटकता रहता है, लेकिन अंत तक उसे वह सुगंध प्राप्त नहीं होती। ठीक उसी तरह मनुष्य भी सांसारिक मोह माया के बंधनों में जकड़ा हुआ है और ईश्वर को प्राप्त करने के अनेक उपाय कर रहा है। उसे यही लगता है कि तरह-तरह के कर्म कांडों से, तीर्थ स्थलों की यात्रा करने से और मंदिर मस्जिद जैसे स्थानों में जाने से उसे ईश्वर की प्राप्ति हो जाएगी, उसे ईश्वर प्राप्त हो जाएंगे। वह अज्ञानी है और इस बात से पूरी तरह अनजान है कि ईश्वर सृष्टि के कण-कण में बसे हैं। उन्हें प्राप्त करने के लिए हमें कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं होती। चौथा प्रश्न है, कबीर किस तरह के जीवन मूल्यों को मनुष्य के लिए आवश्यक मानते हैं? कबीर द्वारा रचित इन साखियों के आधार पर उत्तर दीजिए। उत्तर है, कबीर अपनी साखियों के माध्यम से प्रत्येक मनुष्य के लिए मीठी वाणी का प्रयोग, अहंकार रहित आचरण और सभी जीवों के प्रति प्रेम का भाव जैसे जीवन मूल्यों को बहुत ही आवश्यक मानते हैं। उनका मानना है कि हमें सदैव ऐसी वाणी बोलनी चाहिए जो हमारे मन के अहंकार को मिटा दे, हमें विनम्र बनाए और हम में भाईचारे की भावना का संचार करे। मीठे वचन ना केवल बोलने वाले के तन मन को शांति और शीतलता प्रदान करता है, बल्कि सुनने वाले को भी आत्मिक सुख और शांति की प्राप्ति होती है। इस तरह के जीवन मूल्य मनुष्य को सभी का प्रिय बनाते हैं। समाज में उसे मान सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है और जीवन के हर क्षेत्र में उसे सफलता प्राप्त होती है। पांचवा प्रश्न है, प्रत्येक मनुष्य अपनी प्रशंसा सुनना चाहता है। ऐसे में कबीर द्वारा अपने निंदकों को समीप रखने की सलाह दी जा रही है। क्या आप भी अपने निंदकों को पसंद करते हैं? किस तरह के लोगों को अपने निंदकों के निकट रहने पर लाभ होता है? kabir ki sakhi के आधार पर स्पष्ट कीजिए। उत्तर है, कबीर दास जी हमें अपने निंदकों को अपने समीप रखने की सलाह दे रहे हैं। ऐसा करने पर हमें अपने अवगुणों का पता चल पाएगा और हम अपने विचारों और व्यवहारों को सुधार पाएंगे। यह कहना बहुत कठिन है कि निंदक हमें प्रिय होते हैं। मनुष्य की प्रवृत्ति केवल अपनी प्रशंसा सुनने की होती है। कोई भी अपनी बुराई सुनना नहीं चाहता, लेकिन कई ज्ञानी पुरुष जो सकारात्मक सोच रखते हैं सदैव निंदकों को अपने घर के आंगन में स्थान देना चाहते हैं। वे जानते हैं कि स्वयं के व्यवहार में सुधार लाने के लिए निंदकों की उपस्थिति बहुत आवश्यक है। निंदक हमारे अंदर सहन शक्ति और सहनशीलता जैसे गुणों का संचार करवाते हैं।
अपनी आत्मशुद्धि और आत्म सुधार के लिए निंदकों का निकट होना बहुत आवश्यक है। छठवां प्रश्न है, एके अशिर पीव का पढ़े सुपंडित होई, पंक्ति का क्या आशय है? प्रेम का एक अक्षर सभी ग्रंथों और पुराणों पर किस तरह भारी पड़ता है? उत्तर है, प्रस्तुत पंक्ति के द्वारा कबीर दास जी कहना चाहते हैं कि केवल महाग्रंथों को पढ़ लेने से कोई ज्ञानी नहीं बन जाता। ऐसा मनुष्य जो प्रेम जैसे छोटे से शब्द का सच्चा अर्थ जान ले, वही सच्चा ज्ञानी या पंडित कहलाता है। जिस मनुष्य के हृदय में ईश्वर द्वारा बनाई गई इस सृष्टि के हर एक जीव के प्रति प्रेम की सच्ची भावना आ जाती है, उसे ही पंडित कहा जा सकता है। ईश्वर की सृष्टि से प्रेम का सीधा अर्थ है परमात्मा से प्रेम। प्रेम के इस गहरे अर्थ को जान लेने से मनुष्य जीवन के सत्य से भी परिचित हो जाता है। इस तरह प्रेम जैसा छोटा सा शब्द मोटे-मोटे ग्रंथों और पुराणों पर भी भारी पड़ता है। कई लोग ऐसे होते हैं जिन्हें अक्षरों का ज्ञान नहीं होता, लेकिन उनका हृदय ईश्वर के प्रेम में डूबा होता है। इस तरह वे बिना ग्रंथ और पोथियां पढ़े ही विद्वान बन जाते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न सात, कबीर के अनुसार सुखी और दुखी व्यक्तियों के आचरण में क्या अंतर होता है? कबीर दास को किस श्रेणी में रखा गया है और क्यों? इस प्रश्न का उत्तर है, संसार के अधिकतर लोग सुखी रहना चाहते हैं। वे सांसारिक मोह माया के बंधनों में जकड़े रहते हैं, स्वादिष्ट भोजन खाते हैं और आरामदायक बिस्तर पर विश्राम करते हैं। ऐसे लोग बहुत ही स्वार्थी होते हैं। उन्हें सिर्फ अपने सुख की चिंता रहती है, किसी अन्य के प्रति उनके हृदय में प्रेम, दया और करुणा जैसी भावना नहीं। वहीं दूसरी ओर कबीर दास जैसे लोग हैं जो समाज में व्याप्त अराजकता और लोगों के स्वार्थी व्यवहार को देखकर दुखी रहते हैं। ज्ञानी होने के कारण वे जानते हैं ऐसे लोग जो भौतिक सुखों में डूबे हुए हैं और ईश्वर की भक्ति से दूर हैं, इनका अंत बहुत ही कष्टकारी होगा। ऐसे लोग समाज के कल्याण में भी अपना कोई योगदान नहीं दे पाएंगे। कबीरदास समाज और ऐसे लोगों की दुर्दशा देखकर सो नहीं पाते और दुखी रहते हैं। आठवां प्रश्न है, मनुष्य को जब अपने अंदर का दीपक दिखाई देता है तो उसके जीवन से कौन सा अंधेरा मिट जाता है? kabir ki sakhi के आधार पर स्पष्ट कीजिए। इस प्रश्न का उत्तर है, अपने अंदर दीपक दिखाई देने का अर्थ है सच्चे ज्ञान की प्राप्ति होना, अर्थात अज्ञानता रूपी अंधकार का दूर हो जाना और ज्ञान रूपी दीपक का जल जाना। मनुष्य के अंदर जब मैं रूपी अहंकार का भाव आ जाता है तो वह अपने आप को सर्वशक्तिमान समझने लगता है। वह ईश्वर की भक्ति से दूर होता जाता है। उसके जीवन में अज्ञानता का अंधकार छा जाता है। लेकिन जैसे ही उसे परमात्मा की कृपा प्राप्त होती है, उसके अंदर का अहंकार खत्म हो जाता है। सच्चे ज्ञान की प्राप्ति होते ही उसका हृदय दीपक रूपी ज्ञान के प्रकाश से भर जाता है और अज्ञानता का अंधेरा अपने आप ही खत्म हो जाता है। वह ईश्वर भक्ति के मार्ग पर चलने लगता है।
प्रश्न नौ है, कबीर की साखी के आधार पर लिखिए कि वास्तव में ईश्वर कहाँ विराजमान है, हम उन्हें क्यों नहीं देख पाते। इस प्रश्न का उत्तर है, कबीर की साखी के आधार पर इस सृष्टि के कण कण में ईश्वर विराजमान है। यह सारी सृष्टि ईश्वर के द्वारा रची गई है। मनुष्य अज्ञानता के कारण अपनी भौतिक आंखों से ईश्वर को नहीं देख पाता। ईश्वर भौतिक वस्तुओं में नहीं बल्कि हमारे अंतःकरण में विराजमान होते हैं और उन्हें देखने के लिए हमें दिव्य दृष्टि की आवश्यकता होगी। यह दिव्य दृष्टि हमें तभी प्राप्त हो सकती है जब हम ईश्वर की भक्ति में तन और मन से डूबे रहें। ईश्वर की कृपा होने पर अर्थात सच्चा ज्ञान प्राप्त होने पर ही हमें सृष्टि के कण कण में ईश्वर दिखाई देने लगेंगे। आखिरी प्रश्न है, प्रश्न दसवां, कबीर के अनुसार मनुष्य का कौन सा कष्ट सर्प के काटने जैसा पीड़ादायक होता है, इससे छुटकारा पाना क्यों संभव नहीं है? उत्तर है, कबीर के अनुसार अपने प्रियजनों अर्थात ईश्वर से अलगाव मनुष्य के लिए सबसे अधिक कष्टकारी होता है। इस अलगाव का कष्ट ठीक वैसा ही होता है जैसा किसी सर्प के काटने पर शरीर पीड़ा से भर जाता है। इस कष्ट से छुटकारा पाना संभव नहीं है क्योंकि इस पर किसी भी मंत्र या जड़ी बूटी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ईश्वर की भक्ति से दूर होने के कारण मनुष्य अपना भला बुरा नहीं सोच पाता, वह अपना मानसिक संतुलन खो देता है। जीवित होते हुए भी वह मृत्यु के समान ही अपना जीवन व्यतीत करता है। तो बच्चों, इसके साथ ही प्रश्न और उत्तर यहाँ खत्म होते हैं। बच्चों, मुझे आशा है कि साखी पाठ से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का आप सभी अवश्य लाभ उठाएंगे। अन्य पाठों से संबंधित अभ्यास प्रश्न भी हम आगे अवश्य देखेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।